आज मैं एस सी वर्मा का एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करने वाला हूँ। ये हम लोग फिजिक्स ट्वेल्थ में एक चैप्टर है मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म, उससे रिलेटेड है question. A charge particle with is whirled in a horizontal circle on frictionless table by at attaching it to a string fixed at one point. If magnetic field is switched on vertical direction, the tension in string will increase, will decrease, will remain same, may increase or decrease. ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को समझने के लिए पहले हम लोग को टेंशन इन स्ट्रिंग्स को समझना पड़ेगा। यदि कोई बॉडी को जिसका मास m है उसको लटका दिया जाए किसी धागे से, तो ग्रेविटी इसको नीचे की ओर खींच खींच रही है, जो mg फोर्स से नीचे की ओर खींचेगी। लेकिन इस बॉडी को होल्ड कर रहे हैं इक्विलिब्रियम में, तो ये धागा या थ्रेड इसको अप साइड डायरेक्शन में खींच रहा है। तो न्यूटन के थर्ड लॉ में हम लोग जानते हैं every action there is equal and opposite action, यानी कि ये मास अगर ये थ्रेड को खींच रहा है तो थ्रेड भी इसको अप साइड खींच रहा है। तो जो थ्रेड अप साइड खींच रहा है दैट इज टेंशन. तो उसको हम कैसे निकालते हैं, तो T equals to M G हो जाता है। यानी कि इसका फ्री बॉडी डायग्राम अगर बनाते हैं तो टेंशन अप साइड है, एम जी डाउन साइड है, और दोनों को हम इक्विलिब्रियम कंडीशन में रखे हुए हैं तो एक दूसरे के बराबर लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। तो जैसे ही हम अगर मास को बढ़ाते हैं, बड़ा सा बॉल अगर रख देते हैं उसको उसी थ्रेड पे, तो उसका टेंशन बढ़ जाता है। मास जैसे जैसे हम इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे टेंशन इंक्रीज करता चल जाएगा। मास के इंक्रीज करने से टेंशन इंक्रीज करेगा। तो यहाँ तो ये चीज़ है, कंसेप्ट यहाँ पे है, टेंशन इंक्रीज करेगा। लेकिन क्वेश्चन में दिया हुआ है कि थ्रेड कोई चार्ज पार्टिकल है जिसको हम घुमा रहे हैं, थ्रेड से बांध करके इसको हॉरिजॉन्टल सर्कल में घुमाया जा रहा है। जैसे ये सर्कल है, ये हम मॉडल बनाए हुए हैं, ये मान के चलते हैं ये चार्ज पार्टिकल है और इसको थ्रेड से बांध दिए हैं। और ये सर्कल क्यों घूम रहा है वो तो हम लोग जानते ही हैं कि यदि कोई चार्ज पार्टिकल्स किसी फील्ड में आता है जो वर्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन में या डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, तो उस केस में इस पर फोर्स क्या लगेगा। तो हम लोग जैसे कि आपको बता दें कि यदि हम इसको मैग्नेटिक फील्ड मानते हैं, इसको फोर्स वेलोसिटी का डायरेक्शन मानते हैं, तो ये फोर्स का डायरेक्शन हो जाएगा। यदि चार्ज पार्टिकल्स इस डायरेक्शन में है और मैग्नेटिक फील्ड अपसाइड डायरेक्शन में है तो फोर्स आउटसाइड लगेगा इस साइड डायरेक्शन में। लेकिन अगर magnetic field magnetic field inside direction में रहेगा और वेलोसिटी वही रहेगा तो फोर्स इधर रहेगा। तो हम ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन दिखा रहे हैं, ये ऑरेंज कलर है डाउनवर्ड डायरेक्शन, और यदि ये ब्लू कलर देख रहे हैं तो अपवर्ड डायरेक्शन है। और इसको हम वेलोसिटी मान रहे हैं और ये वेलोसिटी हो गई।
वेलोसिटी का डायरेक्शन, ये वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है। तो यदि चार्ज पार्टिकल्स किसी मैग्नेटिक फील्ड में जो कि वर्टिकली अपवर्ड अगर दी जा रहा है, तो वर्टिकली अपवर्ड अगर दी जा रहा है और तो वेलोसिटी का डायरेक्शन इधर है, तो फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा? तो फोर्स का डायरेक्शन जो होता है वह फोर्स का वैल्यू होता है F equal to Q V cross B, और इसका डायरेक्शन दोनों के परपेंडिकुलर होगा, वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर होता है। तो मैग्नेटिक फील्ड ये है और वेलोसिटी ये है, तो वेलोसिटी का डायरेक्शन से अगर मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में जाएं, अगर अपवर्ड डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड है तो, तो इसके डायरेक्शन में जाएंगे तो ये आप इस तरह से देखिएगा, वेलोसिटी से अगर मैग्नेटिक फील्ड की तरफ जाएंगे तो हमारे तरफ, आपके तरफ ये पॉइंट कर रहा है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड जो फोर्स लगाएगा वो आपके डायरेक्शन में लगाएगा, यानी कि इसमें सेंटर से अवे लगेगा। और अगर यदि ये मैग्नेटिक फील्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, मान लीजिए अगर यदि ऑरेंज कलर को अगर देख रहे हैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में हो, यहाँ पे ऐसे दिखाया जाएगा, ये नीचे की हो जाएगा यहाँ पे, और वेलोसिटी यही है, तो उस केस में वेलोसिटी से मैग्नेटिक फील्ड की तरफ अगर जाते हैं, इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड की तरफ जाते हैं वेलोसिटी से मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, तो वो इनसाइड डायरेक्शन में हमको डायरेक्शन देता है फोर्स का। इसका मतलब फोर्स का डायरेक्शन चेंज हो सकता है यदि मूविंग चार्ज जो मूव कर रहा है उसका मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या हो। तो इस क्वेश्चन में दिया हुआ ये है कि वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड जो है स्विच ऑन किए हैं, लेकिन वर्टिकल डायरेक्शन में, ये नहीं बताया गया है कि वर्टिकल अप है या वर्टिकल डाउन है। तो वर्टिकल अगर दी अप रहा तो फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, और वर्टिकल अगर दी डाउन रहा तो फोर्स सेंटर की तरफ लगेगा। अब हम लोग देखते हैं कि यदि कोई चार्ज पार्टिकल्स मूव कर रहा है, ये एक चार्ज पार्टिकल है, वेलोसिटी ऐसे है, और अगर दी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन अप साइड में है तो फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा, सेंटर से दूर जाएगा। सेंटर से दूर अगर दी जा रहा है, ये सर जैसे गोल गोल घूम रहा था और मैग्नेटिक फील्ड अगर दी हम दे दिए हुए इसमें तो सेंटर से दूर जा रहा है और सेंटर की तरफ फोर्स होगा सेंट्रीपिटल फोर्स, यानी कि टेंशन जो है वो इधर है और centrifugal force M V square by R भी है और मैग्नेटिक फोर्स भी इस डायरेक्शन में है। तो मैग्नेटिक फोर्स को इसमें ऐड कर देंगे, फोर्स ड्यू टू मैग्नेटिक, और वही हो जाएगा टेंशन के बराबर, यानी कि इस केस में टेंशन बढ़ जाएगा, टेंशन बराबर हो जाएगा M V square by R और प्लस क्यू वी बी, और थीटा यहाँ पे जीरो है तो इस केस में मैग्नेटिक टेंशन इंक्रीज कर जाएगा। लेकिन अगर ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज कर दें, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन अगर हम इस डायरेक्शन में दे रहा हूँ, घुमा रहे हैं पहले इसी डायरेक्शन में, पहले मैग्नेटिक फील्ड नहीं था तब वो घूम रहा था, मतलब उसको थ्रेड से जो है चार्ज पार्टिकल को हम रोटेट कर रहे थे, लेकिन अब हम जो है डायरेक्शन को चेंज कर दिया, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन जब डाउनवर्ड हो गया, ये डाउनवर्ड हो गया और वेलोसिटी वही अगर दी रहा तो फिर जो है इसके कारण मैग्नेटिक फोर्स का डायरेक्शन जो है सेंटर की तरफ जाएगा। ऐसे केस में सेंटर की तरफ जाएगा तो टेंशन इधर ही है और मैग्नेटिक फोर्स भी उधर ही जा रहा है, और वो बराबर हो रहा है M V square by R. तो ऐसे केस में टेंशन इक्वल टू हो जाएगा M V square by R minus F M, that is M V square by R minus Q V B. ऐसे में टेंशन घट रहा है और यहाँ पे टेंशन बढ़ रहा है। It depends on the direction of magnetic field. जो हम horizontal shift, vertical shift switch किए हैं वह किस डायरेक्शन में वर्टिकली अपवर्ड है या वर्टिकली डाउनवर्ड है, इसलिए टेंशन बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। इसका आंसर होगा मे इंक्रीज और डिक्रीज। अब आप ये देखिए, अगर हम मैग्नेटिक फील्ड को छोड़ दें, ग्रेविटी के कारण ये नीचे आ गया, इस पे ये जो वोल्ट है, ये मास है, मैम है, ये इसको ग्रेविटी नीचे की ओर खींच रही है, लेकिन उसी को टेंशन, जो टेंशन फोर्स लग रहा है थ्रेड, वो अपसाइड डायरेक्शन में लिफ्ट किया हुआ है, तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है, तो टेंशन इक्वल टू यहाँ पे एम जी है। जैसे जैसे हम इसको रोटेट करेंगे, मैं एम जो है उसको इधर ही रखना चाहेगा, तो टेंशन अपसाइड डायरेक्शन में इस तरह से लग रहा है। ये ये कंसेप्ट है फोर्स का। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।